कई लोगों के सवाल थे सेट टॉप बॉक्स एयरटेल का ऐसा कोई लॉन्च नहीं हुआ, ऐसा सेट टॉप बॉक्स नहीं आया, एयरटेल ने F T set top box नहीं निकाला, क्या बात है। तो दोस्तों सारे सबूत मैं आपको इस वीडियो में पेश करूंगा, आप पूरा वीडियो देखो। अगर दोस्तों वीडियो में थोड़ी सी सच्चाई लगती है तो इस वीडियो को लाइक तो कर दो, शेयर तो कर दो, ताकि आपको भी ऐसे F T set top box के बारे में जानकारी मिले। आप झूठ बोलते हो, आप गलत न्यूज़ देते हो, तो सारी चीज़ें दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या मैंने झूठ बोला है। जो कई लोग कहते हैं एयरटेल का सेट टॉप बॉक्स ऐसा कुछ आया ही नहीं। अरे आया तो है मार्केट में, आप ट्राई करो तब पता चलेगा आपको एयरटेल का सेट टॉप बॉक्स आया नहीं आया। बिना देखे बोल देते हैं नहीं आया। नमस्कार दोस्तों, all dish info YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं हूं सीताराम। दोस्तों कैसे हैं? बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों जैसा कि मैंने कल वीडियो डाला था कि एयरटेल ने एक बहुत ही अच्छा सेट टॉप बॉक्स निकाला FTA, जो दोस्तों 3 साल फ्री है। लेकिन दोस्तों कई लोगों के इसमें comment आए थे कि आप बिल्कुल फेक न्यूज़ बना रहे हो, फेक वीडियो बना रहे हो, ऐसा कोई सेट टॉप बॉक्स नहीं आया। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको पता है जो रियल होता है वही मैं आपको बताता हूँ, जो मेरे वीडियो देखते हैं उनको पता है। लेकिन मैं उन लोगों से पूछना चाहूँगा कि जो कह रहे हैं कि एयरटेल का ऐसा कोई बॉक्स नहीं आया जो F T S setup box जिसमें 3 साल फ्री नहीं आया। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको सबूत के साथ बताऊंगा कि ये देख लीजिए आप इस सेटअप बॉक्स को, दोनों सेटअप बॉक्स में, जो रिचार्ज वाले सेटअप बॉक्स में और F T S set top box में कोई फ़र्क नहीं आएगा। सारी चीज़ें दोस्तों इस वीडियो में आपको कंफ्यूज दूर करूंगा। लेकिन दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरा देखना। कई लोग प्राइस के लिए पूछते हैं, प्राइस मैंने वीडियो में बताई थी कि इस बॉक्स की ये कॉस्ट है, फिर भी दोस्तों वीडियो अधूरा देखते हैं फिर प्राइस के लिए पूछते हैं। सारी डिटेल दोस्तों मैंने आपको बताई थी, लेकिन दोस्तों मैं आपको रियल आज इस वीडियो में सबूत के साथ पेश कर रहा हूं। आप इस वीडियो को पूरा देखना, आपको पता चलेगा कि एयरटेल ने सेट टॉप बॉक्स निकाला है या नहीं निकाला है। क्योंकि दोस्तों यहाँ एयरटेल की जो बात करते हैं, zing super fta box जहाँ डिश टीवी ने निकाला, वैसे ही दोस्तों एयरटेल ने भी 3 साल फ्री वाला निकाला। जब आप ये करो, जब डिश टीवी वीडियो को 4 साल फ्री दे सकता है एक F T S set top box निकाल कर, तो एयरटेल क्यों नहीं निकाल सकता? क्या उसके पास कुछ भी नहीं है? एयरटेल ने भी 3 साल फ्री वाला निकाला, लेकिन दोनों में एन सी एफ चार्ज का फ़र्क है। डिश टीवी में एन सी एफ चार्ज लगता है, उसमें एन सी एफ चार्ज नहीं लगेगा। तो यहाँ दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। मज़े वाली बात है दोस्तों, सबूत आपके सामने पेश कर रहा हूँ और आपको ही इसका करना होगा कि ये देखिए दोस्तों, यहाँ एक फ़ोटो आपको दिख रहा होगा, ये एयरटेल का F T S set top box का फ़ोटो है, ऊपर आप देख रहे हो, और नीचे एक स्टिकर लगा हुआ है बॉक्स के नीचे जिस पे आपको airtel digital tv लिखा गया है और इसमें 3 साल टीवी फ्री बिना रुकावट के। अब यहाँ एक चीज़ आप नोटिस करना, दोनों के बॉक्स सेम हो आते हैं, दोनों के जो सेट टॉप बॉक्स है सेम है, ऐसा कोई नहीं है, दोनों में फ़र्क है। दोनों के रिमोट सेम आते हैं, FTA वाले का भी सेम आएगा और रिचार्ज वाले का भी सेम आएगा, दोनों के एडोप्टर सेम है, सेट टॉप बॉक्स की क्वालिटी सेम है, दोनों एच डी बॉक्स आएंगे, एच डी एम आई केबल उसके साथ आपको मिल पाती है। लेकिन फ़र्क इतना रहेगा, जब आप जब F T S set top box purchase करते हो तो F T S set top box पे ये एक जो आप यहाँ देख रहे हो बॉक्स, इसके नीचे केवल ओनली एक स्टिकर लगा हुआ रहेगा कि ये FTA box है और बॉक्स के नीचे भी 3 साल की वैधता लिखी गई है, यानी 3 साल। और यहाँ जो चैनल की बात करते हैं, 3 साल 270 चैनल फ्री। दोस्तों एक बात पूछूं आपसे, जब एयरटेल ने ये बॉक्स नहीं निकाला तो ये जो 3 साल क्या रिचार्ज वाले बॉक्स के 3 साल ही को रहती है कि मैं कि 3 साल में बंद हो जाएगा, और यहाँ 270 चैनल ही एयरटेल के पास हैं, आगे कोई चैनल नहीं है, 270 चैनल ही वो देगा। दोस्तों ये 3 साल का पैकेज है और zing super F T F box आता है, वैसे ही दोस्तों ये सेट टॉप बॉक्स है, मेरे खुद के यहाँ लगा हुआ है, तब जाके दोस्तों मैं पूरा संतुष्ट होकर ही आपको वीडियो बनाता हूँ। दूसरा सबूत दोस्तों मैं आपको पेश करना चाहूँगा। यहाँ देखिए दोस्तों, एक इन्होंने ब्राउज़र निकाला है जिस पे साफ साफ ऊपर Airtel digital TV लिखा हुआ और अब तीन साल बिना टी अब 3 साल तक टीवी देखे बिना रुकावट, यानी आप 3 साल तक बिना रिचार्ज के आप टीवी देखें। एक बार आपका पैसा लगेगा, आपको ये जो बॉक्स है जिंक बॉक्स के जैसा ही है और यहाँ एयरटेल के नए बचत पैक के साथ साफ साफ लिखा गया है, एयरटेल के नए बचत पैक के साथ प्लस 270 टीवी चैनल फ्री, यानी 270 चैनल आपको इसमें dd free dish के जो जितने भी चैनल है, कोई सभी भाषा के आप देखते हो, dd free dish के सारे सभी भाषा के चैनल आते हैं। अभी आप dd free dish का एम पी फोर का ऑटो स्कैन करो, वहाँ 400 के अप्रोक्स आपको चैनल मिलेंगे, बहुत सारे चैनल मिलेंगे। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, इसमें फिक्स लिमिटेड है, 270 चैनल आपको मिल पाते हैं। तीसरा नीचे, दूसरा आप नीचे लिखा गया है 1 साल की वारंटी सेट टॉप बॉक्स की, सेट टॉप बॉक्स की 1 साल की वारंटी यहाँ दी गई है। और तीसरा है नए एच डी और एस डी चैनल डालने की सुविधा। अभी आपसे पूछना चाहूँगा, जब एयरटेल ने ये FTA box नहीं निकाला, रिचार्ज वाला बॉक्स आपसे समझ रहे, तो ये नीचे का तीसरा पॉइंट देखो कि नए एच डी और एस डी चैनल, यानी हमारे जो नॉर्मल चैनल और एच डी चैनल हम इस सेटअप बॉक्स में डाल सकते हैं। ये चीज़ें आप नोटिस करो, इन्होंने ब्राउज़र निकाला, ये चीज़ें आप यहाँ वीडियो पे देखो और सोचो, दिमाग लगाओ कि गलत है या सही है। सही है तभी तो दोस्तों मैंने ये वीडियो बनाया है। आप लोग कह देते हो फेक वीडियो फेक, अरे पूरी वीडियो तो देखो, आप मार्केट में ट्राई करो कि कौन कौन से सेटअप बॉक्स आ रहे हैं। जो सेटअप बॉक्स आएंगे तभी तो आपको पता चलेगा।
तो ये चीज़ें दोस्तों सबूत मैंने आपको दिखा दिया। इसमें आपको, इसमें आपकी जो dd free dish के अलावा जो चैनल है, आपकी जो पसंद के चैनल है, अगर आप कार्टून लेना चाहेंगे या स्पोर्ट चैनल लेना चाहेंगे या और भी कोई मूवी का चैनल, आप इसमें एक्टिवेट करा सकते हैं। कॉस्ट की बात करते हैं तो दोस्तों कंपनी का प्राइस है बाईस सौ रुपये का अप्रोक्स यहाँ आपको कॉस्ट है। जितना आप डीलर से बात करोगे ऊपर नीचे प्राइस हो सकती है, डीलर आपसे ज़्यादा भी ले सकता, कम भी ले सकता, ये मैं कह नहीं सकता, लेकिन ये चीज़ें इसमें मैंने आपको बताई है। ये दोस्तों इसमें अगर आपको अलग से कोई पैकेज, मान लो आपके जो 270 चैनल तो उस पर फ्री टू एयर है, और अगर आप कोई चैनल इस पर एक्टिवेट कराना चाहते हैं तो इस पर एन सी एफ चार्ज नहीं लगेगा, इस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। जो चैनल की कॉस्ट है उसका जो जी एस टी लगती है वो आपको इस पर देनी पड़ेगी, दोनों का जोड़ के आपका पैकेज हो जाएगा। अब मान लो मुझे एक चैनल लगवाना है या दस चैनल लगवाने हैं या पांच चैनल लगवाने हैं, तो आप इस पर लगवा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप इस पर नहीं लगवा सकते। अब सवाल, तीसरा सवाल ये भी मिला था, क्या तीन साल बाद में ये बॉक्स बेकार होगा? दोस्तों ऐसा कोई बॉक्स नहीं है। जैसे zing super fta box ने one year set free to air channel निकाले थे, उसके बाद में जो साल भर के बाद में दो साल वाले निकाले थे, अब चार साल वाले हो गए। तो जिनका, जिन्होंने साल भर पहले लिया था वो भी तो रिचार्ज करवा के ही आगे बढ़े हैं। वैसे ही दोस्तों एयरटेल में है कि अगर आपका जैसे मान लो तीन साल फ्री है, तीन साल बाद में भी इनका रिचार्ज सिस्टम है, रिचार्ज आप करवाओ, आगे वैलिडिटी बढ़ जाएगी। सारे ऑप्शन आपके सामने, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि ये सही है गलत है। तो दोस्तों मुझे तो ये सेट टॉप बॉक्स बहुत अच्छा लगा है, और इसमें आप चाहो तो dd free dish के चैनल भी देखो, क्योंकि कई लोग ये होते हैं dd free dish के साथ बॉक्स लगवाते हैं, उनको जैसे मान लो कोई स्पोर्ट चैनल देखना है या कोई कार्टून चैनल देखना है तो वो सोचते हैं यार फ्री वाले बॉक्स में अगर कोई ऐसा सिस्टम हो जाए तो मज़े जाए। तो यही सिस्टम दोस्तों इस सेट टॉप बॉक्स में है। तो दोस्तों मैंने आपको सारे सबूत बता दिए हैं, सेट टॉप बॉक्स चल रहा है, ये एयरटेल ने निकाला है, अभी नया लॉन्च हुआ है। आपके जो एयरटेल का नया नज़दीकी डिस्ट्रीब्यूटर है वहाँ से आप संपर्क कर सकते हो, आपको नहीं मिले तो मेरे से भी आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो सारी चीज़ें दोस्तों मैंने यहाँ डिक्लेयर कर दी है। अगर फिर भी आपको कुछ डाउट है, कुछ आपके सवाल हैं तो मुझे comment करो, मैं आपकी पूरी सहायता करूँगा, पूरा आपका कंफ्यूज दूर करूँगा। दोनों बॉक्सों को दोस्तों रखोगे तो दोनों के जो प्रोडक्ट है सेम है, केवल ओनली एक स्टिकर का फ़र्क रहेगा। ऐप के सेट टॉप बॉक्स का स्टिकर अलग आएगा, स्टिकर लगा हुआ आएगा, और जो रिचार्ज वाला सेट टॉप बॉक्स है उसमें स्टिकर नहीं आएगा। दोनों दोस्तों आप एक्टिवेट होने के बाद में ही चलते हैं। तो सारी चीज़ें दोस्तों मैंने कंफ्यूज कर दी, तो बात किस बात की, तो अगर आपको पसंद आता तो लगवाओ, अगर आपको पसंद नहीं आए तो दोस्तों आप dd free dish देखो, अगर आपको पसंद नहीं आए dd free dish तो आप रिचार्ज वाले देखो। सारी चीज़ें दोस्तों मैंने इस वीडियो में बताई है। तो दोस्तों सबूत के साथ मैंने यहाँ पेश कर दिया, आप थोड़ा सा दिमाग लगा के थोड़ा सोचो और समझो। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को आप दोस्तों के साथ share करें, लाइक करें, दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो और अपडेट की जानकारी मिले। अगर दोस्तों इस वीडियो में आपके कुछ सवाल है, कुछ कंफ्यूज है तो मुझे comment करना, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा।